हाय फ्रेंड, कैसे हो? आज हम रोटी और फुल्का बनाने का step by step तरीका सिखाएँगे। आटा गूंथने का भी और रोटी और फुल्का बनाने का भी तरीका। हमने एक परात ले ली है आटा गूंथने के लिए। हम चाय वाले कप से एक कप पानी छोटे कप ले लिया। अब उसमें स्वाद अनुसार नमक डाल दिए हैं। आधी छोटी चम्मच अढ़ाई सौ ग्राम के अनुसार हमने आटे को पानी में डाल दी है। अब इसे हाथ घुमाते हुए सॉफ्ट करना है। हल्की हल्की हमें हाथ घुमाकर इसे इकट्ठे करना है। आटे को हाथ से दबाते हुए हमने सभी आटे को घुमाते हुए इकट्ठे कर रहे हैं और पानी हाथ में ही लेकर घुमाते हुए आटे को सॉफ्ट करना है। हमने पूरी अच्छी तरह से इकट्ठे कर करके स्पंज के मदद से सॉफ्ट कर रहे हैं आटे को और पानी हाथ में ही लेकर, क्योंकि डायरेक्ट आटे में पानी नहीं डालनी चाहिए क्योंकि गीला हो जाएगी। अब हम सभी आटे को अच्छी तरह से इकट्ठे कर लिए हैं गूंथते हुए। हमें दो मिनट इकट्ठे करने में टाइम लगा। अब इसे हथेली के मदद से गूंथना है, स्पंज के मदद से ही गूंथना है। हमें स्पंज मोड़कर आटे पर पूरी अच्छी तरह से पाँच मिनट तक इसी तरह से गूंथना है। आप वीडियो में देख रहे हो। और पलटकर इसी तरह से गूंथते रहना है। पानी का बहुत कम ही यूज़ करेंगे, ज़्यादा पानी हमें नहीं यूज़ करना है। पाँच मिनट तक हमें इसी तरह से घुमाते हुए पूरी अच्छी तरह से पलटकर गूँथ लेना है। अब हम परात के चारों तरफ़ चिकना आटा गूँथ कर तैयार करना है। परात में भी देखो कहीं से भी पता नहीं चलता है कि हमने आटा इस परात में ही गूँथ ली है। अच्छी तरह से अब हमें सॉफ्ट करना है। अब हम उंगली के सहायता से आटे को पूरी अच्छी तरह से पाँच मिनट तक सॉफ्ट कर लेना है। सॉफ्ट करके हमने ले ली है। अब परात के चारों ओर कहीं भी आटे नहीं लगे हुए हैं। हम पानी इसलिए डालते हैं ताकि परात में आटे नहीं चिपके। सबसे पहले पानी हम इसलिए ही डालते हैं, ये सीक्रेट बात है। आटे डालकर अगर पानी आप डाल रहे हो तो फिर परात में आटे लग जाएगी। हमने गूँथ कर इसे सेटल होने के लिए पाँच मिनट छोड़ देंगे। आप इसे सूती कपड़े से ढककर रख सकते हो। अब रोटी बेलने के लिए हमने सबसे पुराने कपड़े ले लिए हैं और चकला और बेलन को भी ले लिए हैं। अब आटे गूँथने के लिए हम सूखे आटे का यूज़ करेंगे। अब हम आटे को छोटे लोई काट लेना है। आप इससे डो भी बोल सकते हो। अब इसे गोलाई शेप कर लेना है। हमें गोल गोल हाथ का बिचले हिस्से से घुमाते हुए गोलाई कर लिए हैं और आटे में, सूखे आटे में लपेट कर इसे पूरी अच्छी तरह से झाड़ लेंगे और अंगूठा के मदद से इसे दबाकर हल्की सी दबाकर फैला लेंगे और आटे में लपेट कर इसे आटे को, सूखे आटे को झाड़ देना है और फिर हल्के हाथों से बेलन को चलाते हुए इसे गोलाई का शेप देंगे। फिर आटे में दो एक साइड से लगाकर फिर एक साइड से लगाकर हमें ले लेनी है और गोलाई के शेप में बेलते जाना है हल्के हाथ से, दबाकर हाथ नहीं बेलनी है। अब तवा हाई गरम हो गई है। अब हम इससे रोटी को डाल देंगे और एक साइड से दो सेकेंड के लिए सेक लेंगे, फिर पलट देंगे और एक साइड से पूरा सेक लेना है और तवा पर पलटकर एक सूती कपड़े के मदद से इसे रोटी के दबा हल्की हाथ से दबाते हुए, ज़्यादा हाथ दबाते हुए नहीं फुलानी है। अब रोटी फूलकर अच्छी तरह से तैयार हो गई है। ये रोटी सेकने का तरीका हमने बता दी है। अब दूसरे हमें फुलका गैस पर ही डायरेक्ट सेकने का तरीका बताएँगे। हमने रोटी को लोई का डो ले लिए हैं। गोलाई शेप में हमें अंगूठे के मदद से इसे बीच दबाते रहना है और दोनों साइड से पलटकर हमें आटे में लपेटकर हमने ले ली है और हल्के हाथ से इसे बेल लेना है। हमने पूरी अच्छी तरह से हल्के हाथ से बेल कर ले ली है और हमें सूखे हुए आटे में दुइयो दो साइड पलटकर आटे को लगा लेना है और आटे को झाड़ लेना है ताकि आटा ज़्यादा ना रहे और हमें फिर से बेलना है। हल्के हाथ से दबाते हुए हमें रोटी को बेलेंगे ताकि अच्छी तरह से रोटी अपने आप घूम जाती है। दबाकर बेलेंगे तो चिपक जाएगा। अब गरम तवे पर हमने रोटी को डाल दी है। अब एक साइड से हमें दो सेकेंड के लिए सेक लेना है, फिर रोटी अच्छी तरह से पलट देंगे। दूसरे साइड से हमें पूरे तीन मिनट सेक लेना है और पूरा ही सेक लेंगे। फिर पलटकर हमें गैस के ऊपर तवा हटाकर गैस के ऊपर डाल देंगे। रोटी फुलका बहुत अच्छी तरीके से फूल गई। आप इसे चिमटा के मदद से या फिर बेलन के मदद से फुलका सेकने का तरीका अगर अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर भी कर देना। अपना राय कमेंट बॉक्स में लिख देना।